Hello everyone, welcome to the Police Wallah classes. My name is Anshuka and I am your maths mentor. So number system की 16 to 17 क्लासेस में भी कंप्लीट हो चुकी है। अब देख लेना कि कौन सी क्लास है, मेरे को नंबरिंग, क्योंकि कुछ क्लासेस अपलोड हो गई है, कुछ क्लासेस पेंडिंग में है, तो इस वजह से नंबरिंग का थोड़ा पता नहीं है। सो number system चैप्टर चल रहा है और number system के अंदर भी काफ़ी सारी, काफ़ी सारे बोलते हैं उसको सब टॉपिक्स है, और जिसके अंदर SURDS AND INDICES नाम का टॉपिक है वो चल रहा है। SURDS AND INDICES टाइप, जो जितने भी टाइप है वो मैं डिस्कस कर चुकी हूँ कि कौन कौन सी टाइप थी मल्टीप्लिकेशन वाली। एक मिनट, स्पेलिंग गलत लिख रही हूँ भाई, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अभी सही है। काफ़ी टाइप मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। कौन कौन सी टाइप थी, मल्टीप्लिकेशन वाली टाइप कर चुकी हूँ इनफाइनाइट तक, एक मल्टीप्ली मल्टीप्लिकेशन की थी जो विदाउट इनफाइनाइट तक थी, डिवीजन वाली टाइप डिस्कस कर चुकी हूँ, एडिशन वाली कर चुकी हूँ, सब्ट्रैक्शन वाली कर चुकी हूँ। और मेन चीज़ क्या है कि सारे के मेथड तो बता ही चुकी हूँ मैं, एक एक्स मानकर कैसे सोल्व करना था, डिवाइड वाले में मल्टीप्लाई वाले सारे के सारे बता चुकी हूँ। और इसके अलावा जितने भी शॉर्ट मेथड थे वो मैं आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ। एक बार वैसे रिवाइज तो मैंने कल की क्लास में भी करवाया था, फिर भी मैं एक बार यहाँ पे जल्दी से लिख देती हूँ, दो से तीन मिनट का एक बार रिवीजन हो जाएगा, फिर क्या है कि सही हो जाता है, इससे सब पीछे की जितनी भी चीज़ें हैं वो रिवाइज हो जाती है। ये कोई भी एक्स एक नंबर था, इसका सीधा आंसर क्या हो गया, एक्स हो गया। अगर यहाँ पे वन, यहाँ पे क्या है, वन है, पावर कितनी वन है, यहाँ पावर टू हो, अगर यहाँ पे पावर कितनी हो, टू हो, तो डायरेक्ट इसका आंसर हो जाता, ठीक, सॉरी पावर थ्री टू तो इसका मतलब है ही, एक मिनट, अगर यहाँ पे कुछ भी ले लो, थ्री है तो वहाँ पे टू हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइप थी डिवीज़न वाली टाइप, नेक्स्ट टाइप थी हमारे पास डिवीज़न वाले टाइप, ये भी मैंने आपसे, ये इनफाइनाइट तक थी, ये मैंने आपको ऐसे एक्स मान लेना इसको, और फिर ये हो जाएगी पूरी, और चलो इसको वाई मान लो कि एक्स तो हम ले चुके हैं ना ये नंबर, तो ये वाई प्लस डिवाइडेड बाई हो जाएगा y, squaring on both side ये हो जाएगा, ठीक है, ये इस तरफ आ जाएगा, डिवाइड में है तो y cube equals to x, और डायरेक्ट यहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी वन बाई एक्स क्यूब। मतलब डिवीजन वाले की शॉर्ट ट्रिक क्या थी, डायरेक्ट जो भी नंबर हो उसकी पावर लेनी है वन बाई थ्री, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन की, की डायरेक्ट ट्रिक ये थी, अगर थ्री हो तो वहाँ पे टू ले लेंगे, फोर हो तो वहाँ पे थ्री ले लेंगे, और डिवीजन वाले की डायरेक्ट, डायरेक्ट मेथड था कि उसकी पावर ले लेंगे वन बाई थ्री। अब बात करते हैं एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन वाले का रोल। उसका मैंने आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला बताया था, वो वापस लिखूंगा और उसी फॉर्मूले के ऊपर एक दो क्वेश्चन करेंगे और फिर नेक्स्ट टाइप पे हम बढ़ेंगे। एग्जाम्पल दे देती हूँ पहले मैं। क्वेश्चन है x, x plus x plus एक्स और इनफाइनाइट तक है, एडिशन वाला है। मैं इसके साथ ले लेती हूँ सब्ट्रैक्शन वाला। अगर पेपर में ये आ जाए, मैंने इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको दिखवा दिखाया था ना, वो एक्स प्लस वाई पूछ रखा था, इसका डायरेक्ट आंसर होगा under the root four x plus one plus one divided by two. इसका डायरेक्ट आंसर होगा four x plus one minus one और डिवाइडेड बाई टू। ये दो चीज़ें थी जो कल की क्लास में हमने डिस्कस किए थे, इसके ऊपर प्री, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमने किए थे। इसी के ऊपर एक दो क्वेश्चन करते हैं, फिर नेक्स्ट टाइप के ऊपर चलेंगे। ये आपके सामने क्वेश्चन स्क्रीन पे, सात करोड़ रुपए का पूरा। ये हमारे पास एक्स है, गिवन है seven plus seven plus seven, और कहाँ तक है ये, इनफाइनाइट तक है। अगर हम बात करें वाई की तो वो है under the root seven minus seven minus seven और इनफाइनाइट तक है। कुछ नहीं करना, बस सोल्व करना है। एक्स प्लस वाई की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी। जल्दी से क्वेश्चन को सोल्व कीजिए वीडियो को पॉज करके, क्योंकि मैं करवा चुकी हूँ सेम ये किए टाइप, बस इसमें क्या है कि एक्स प्लस वाई दे दिया मैंने अलग से, एक्स प्लस वाई, तो पहले एक्स की वैल्यू निकालो फिर वाई की निकालो, सिर्फ दोनों को हमें क्या करना है, प्लस करना है। दोनों क्या करना है, प्लस करना है। जल्दी से क्वेश्चन को सोल्व करो। अब देखो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, इसका सॉल्यूशन क्या होगा, पहले एक्स की वैल्यू सोल्व करते हैं। फॉर्मूला क्या है, under the root four x plus one plus one divided by two, और x equals to under the root four, x की वैल्यू कितनी है, seven plus one divided by two, ठीक है, एक्स इक्वल टू चार सात अट्ठाईस और एक उनतीस, तो हो जाएगा under the root twenty nine plus one divided by two. ये वैल्यू हमारे पास किसकी आ गई, ये आ गई हमारे पास एक्स की वैल्यू। सेम ऐसे किसकी वैल्यू निकालेंगे, ऐसे निकालेंगे वाई की वैल्यू। वाई की वैल्यू देखो, फॉर्मूला क्या आता है माइनस के लिए, four x minus one plus one minus one divided by two, मतलब सेम होता है, बस इधर प्लस वन होता है और इधर होता है माइनस वन, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी है, सेवन, तो चार सात तो अट्ठाईस और एक उनतीस, मतलब root twenty nine minus one और डिवाइडेड बाई टू। एक्स और वाई दोनों की वैल्यूज हमारे सामने आ चुकी है, एक्स और वाई दोनों की वैल्यू आ चुकी है। पूछ क्या रखा है, एक्स प्लस वाई, पूछ क्या रखा है एक्स प्लस वाई, सिंपली इसमें पुट कर दो वैल्यूज को। देखो एक्स की कितनी है, root twenty nine plus one divided by two plus root twenty nine minus one divided by two, दोनों का बेस सेम है तो एलसीएम ले लेंगे डायरेक्ट, ये हो जाएगा twenty nine plus one plus root twenty nine minus one divided by two, one से वन कैंसिल हो जाएगा और twenty nine plus twenty nine हो जाएगा two root twenty nine divided by two, और यहाँ से आंसर हो जाएगा root twenty nine. Root twenty nine is the correct answer. कुछ है क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं है, सिर्फ फॉर्मूला लगाया है, ये एक्स की वैल्यू आ गई, ये वाई की वैल्यू आ गई, और डायरेक्ट हमने बस क्या किया है, एक्स प्लस वाई में वैल्यू पुटअप की है और डायरेक्ट हमारे पास आंसर आ गया। और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसके ऊपर आप देख सकते हो, कल भी मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाया था, आज भी मैंने इसके ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाया। और लेवल देख लो कितना ईजी है। अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता होगी, फॉर्मूला विदाउट फॉर्मूला भी आप कर लोगे, बट वो बहुत लेंथ ही चला जाएगा, मतलब सात से आठ मिनट में एक क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे। और विद फॉर्म मतलब इस फॉर्मूले के साथ एक शॉर्ट मेथड के साथ आपको विद इन, मतलब आप ये समझ लो कि विद इन 15 टू 20 सेकेंड इस क्वेश्चन को आराम से कर लो, कहाँ 8 से 9 मिनट और कहाँ 15 से 20 सेकेंड। सो ये चीज़ें हैं जो आपकी रैंकिंग में आपकी हेल्प करेंगी। सो ये चीज़ें भी आपको आनी चाहिए। मैंने आपको दोनों चीज़ सिखाई है, मेथड भी और दूसरे मतलब शॉर्ट मेथड भी और लॉन्ग मेथड भी, ठीक है। अभी चलते हैं, अभी ना मैं आपको एक, एक टाइप सिखाने वाली हूँ। इस टाइप पर थोड़ा टाइम देंगे, मतलब जो फर्स्ट आपको सिखाऊंगी उसको आराम से समझेंगे और फिर जो नेक्स्ट होंगी सेम उसी टाइम, मतलब सेम उस तरह के एग्जाम्पल होंगे, उसको हम स्पीडली करेंगे, बट पहले वाले को हम अच्छे तरीके से टाइम देंगे, ठीक है। क्वेश्चन हमारे पास ये है P okay and plus P की पावर 4, पी की पावर 8, पी की पावर 16, और ये चल रहा है इनफाइनाइट तक। सिंपली हमें वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। सिंपली वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। इसको मैं बिल्कुल आराम से एक एक चीज़ खोल कर आपको ये चीज़ दिखाऊंगी और फिर नेक्स्ट चीज़ें हम स्पीडली करेंगे। अब देखो पी स्क्वायर है, इसको क्या लिख सकते हैं, पी मल्टीप्लाई बाई पी, ठीक है, plus under the root P की पावर 4, इसको लिख सकते हैं P square multiply by P square, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। पी की पावर 8, इसको लिख सकते हैं पी की पावर 4 मल्टीप्लाई बाई पी की पावर 4, बेस सेम पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, तो मतलब बिल्कुल सही है। अब एक चीज़ बताओ, P square under the root के अंदर, इसका मतलब क्या होता है, पी कैसे होता है, पी स्क्वायर है, अंडर रूट का मतलब क्या होता है 1 बाई टू, और ये पावर यहाँ से कैंसिल हो जाएगी, कितना आ गया, पी आ गया, ठीक है, इतना समझ में आ गया। पी की पावर 4 है, अंडर द रूट के अंदर है, क्या होगा, पी स्क्वायर। कैसे पी स्क्वायर होगा, देखो वो देखो पी स्क्वायर कैसे होगा, ये चीज़ें मैं ऊपर लिख देती हूँ एक बार, क्योंकि चीज़ें समझनी काफ़ी ज़रूरी है। ये देखो पी स्क्वायर है, अंडर रूट के अंदर है, क्या हो गया पी, और पी कैसे होगा, पी स्क्वायर, अंडर रूट का मतलब क्या होता है 1 बाई टू, पावर कैंसिल हो जाएगी, क्या आ गया पी, ठीक है, एक चीज़ हो गई। अब देखो सेकंड चीज़ लो, पी की पावर 4 और अंडर रूट के अंदर है, इसका मतलब होता है पी स्क्वायर, और कैसे होता है देखो पी की पावर 4 अंडर द रूट का मतलब पावर 1 बाई टू, और ये कैंसिल हो जाएगी मतलब 2, मतलब कि पी, पी की पावर कितनी आ गई, 2 आ गई। अगर यही सेम चीज़, ये वाली सेम चीज़ के अंदर ऐसे कर दे कि पी की पावर 4 है अंडर द रूट और एक बाहर अंडर द रूट और लगा दे, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है पी की पावर 4 की पावर 1 बाई टू इस चीज़ के लिए, और अब इस वाले के लिए लेंगे पावर 1 बाई टू, इसका मतलब है पी की पावर 4 1 बाई फोर, टू टू जा फोर, और ये कैंसिल हो जाएगा, मतलब कितना आ गया, पी आ गया। मतलब मैं समझने की कोशिश करूँ कि एक रूट हो तो मतलब पावर 1 बाई टू है, ठीक है, अगर एक रूट हो पावर 4 हो तो कट जाएगी तो पी की पावर 2 आ गई, अगर डबल रूट हुए तो फिर हम डबल पावर लेंगे 1 बाई टू, 1 बाई टू। तो ये चीज़ें बताने की कोशिश करती हूँ मैं आपसे। अब देखो क्वेश्चन में क्या है वो अप्लाई करते हैं।
देखो क्वेश्चन ये था हमारे पास। अब एक बात बताओ, पी स्क्वायर है, उसकी एक अंडर द रूट है, पी स्क्वायर के ऊपर क्या है, एक अंडर द रूट, मतलब वैल्यू क्या आ गई, पी आ गई बाहर निकल के, तो यहाँ से क्या आ गया, पी आ गया। अभी देखो अंडर द रूट यहाँ पे कितना बच गया, वन बच गया। अंदर क्या है, पी की पावर फोर प्लस पी की पावर एट और इनफाइनाइट तक है। अब पी की पावर फोर को लो, इसके ऊपर कितने टाइम्स रूट है, एक बार ये रहा, एक बार ये रहा, मतलब दो बार है। दो बार का मतलब क्या है कि पी की पावर फोर एक बार के लिए वन बाई टू और दूसरे के लिए one by two, one by four, तो पी की पावर फोर और पी की पावर फोर से कट जाएगा, तो कि-, कितना बच गया हमारे पास, सिर्फ हमारे पास पी बच गया, तो मतलब पी भी यहाँ से बाहर आ जाएगा। तो कंप्लीट कॉमन ले रहे हैं मतलब हम वो चीज़, तो अंदर क्या बच जाएगा वन, इसकी जगह बच जाएगा वन। सेम ऐसे पी की पावर एट, उसके ऊपर कितने टाइम्स है, एक बार रूट, दो बार रूट, तीन बार रूट, मतलब पी की पावर एट मल्टीप्लाई बाई तीन बार रूट है, one by two multiply one by two multiply one by two, one by eight cancel होकर पी बच जाएगा, तो पी भी वहाँ से कॉमन ले लेंगे, तो सिंपली यहाँ बच जाएगा वन और प्लस कहाँ तक जा रहा है, इनफाइनाइट जा रहा है। ये चीज़ आपको समझाने की ट्राई कर रही थी कि कैसे अगर एक अंडर रूट हो तो वन बाई टू पावर लेंगे, दो हो तो one by two multiply one by two, जो कि पहले मैं चीज़ बता चुकी हूँ, बट एप्लीकेबल हम आज पहली बार कर रहे हैं, इसलिए इस चीज़ को समझना काफ़ी ज़रूरी था। मतलब कि मेनली, मतलब बेसिकली देखें तो हमारे पास लास्ट एक्सप्रेशन क्या आ गया, ये बच गया। अब हमें सिर्फ इसको सोल्व करना है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट लाइन ले लेते हैं, पी और ये प्लस प्लस वन है, क्या है हमारे पास, पी बाहर है और under the root plus one, under the root plus one, under the root plus one और इनफाइनाइट तक है। और ये चीज़ें हम पहले ही कर चुके हैं, वापस से बता देती हूँ। पी, इसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, प्लस वाले का क्या है, under the root four x plus one plus one divided by two, ठीक है। तो देखो फोर एक्स की वैल्यू कितनी है, one plus one plus one and divided by two, ये हो गया पी, चार एकम चार और एक प्लस पाँच, मतलब five plus one divided by two, यही क्या हो गया इसका आंसर हो गया। कुछ नहीं किया, सिर्फ कॉमन लिया है, सिर्फ क्या लिया है, कॉमन लिया है हमने उस चीज़ को। अभी देखो एक क्वेश्चन और करवाते हुए मैं आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अब की बार पी की जगह हम कोई नंबर ले लेंगे, नंबर ले लिया फाइव की पावर टू प्लस फाइव की पावर फोर प्लस फाइव की पावर एट प्लस फाइव की पावर सिक्सटीन और ऐसे चलते थे इनफाइनाइट तक है। ये क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना, वापस से वो चीज़ कॉमन करनी है। फाइव की पावर टू के ऊपर एक रूट है तो फाइव कॉमन आ जाएगा, इधर से फाइव की पावर फोर के ऊपर टू तो यहाँ से फाइव आ जाएगा, यहाँ से भी फाइव, ओवरऑल सबसे फाइव कॉमन निकल जाएगा और लास्ट में हमारे पास क्या बच जाएगा, one plus under the root one plus under the root one. क्योंकि ये चीज़ हम पहले पिछले वाले क्वेश्चन में समझ चुके हैं, इसलिए मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, ठीक है। अभी अगर इसको आपका डायरेक्ट फॉर्मूला याद हो अच्छी बात है, क्योंकि आपको मैंने पाँच से छः क्वेश्चन करवा दिए वन वन वाले के ऊपर। फॉर्मूला होता है four x plus one plus one divided by two, x की वैल्यू कितनी है, वन है, प्लस वन।
plus one divide by चार और एक पाँच, under root five plus one इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेंगे under the root five plus one and divided by. So ये क्वेश्चन हो गया। और इसी के ऊपर प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछ रखा था, वो क्वेश्चन क्या था, अब की बार पता है वो चीज़ माइनस में दे रखी थी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपको बता देती हूँ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये था कुछ कि एट की पावर टू माइनस एट की पावर फोर माइनस एट की पावर सिक्स, एट की पावर एट, एक मिनट, एट की पावर एट माइनस एट की पावर सिक्सटीन और इनफाइनाइट तक जा रखा था। कुछ नहीं करना, वापस एट कॉमन लेना है, सेम वही चीज़, अंदर बच जाएगा यहाँ पे वन माइनस वन माइनस वन और ये चल रहा है इनफाइनाइट तक। माइनस वाले का फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा है, under the root four x plus one minus one divided by two, तो जाएगा eight under the root four, x की वैल्यू वन है, plus one minus one divided by two. कल से यही फॉर्मूला रिपीट करो, इसी के ऊपर क्वेश्चंस ले रहे हैं। फोर प्लस वन एक five, under the root five plus one divided by two. ये प्रीवियस ईयर के अंदर ये क्वेश्चन था, चार ऑप्शन जिसके अंदर ये ऑप्शन था। ज़्यादा सोल्व करेंगे टू वन जा टू, टू जा फोर, मतलब इसका आंसर हो जाएगा four under the root five plus one. So ये बातचीत थी नई टाइप के ऊपर। कल हम इस तरीके के क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि प्रीवियस ईयर में लगभग पूछे जाते, लगभग नहीं हमेशा इनफाइनाइट तक चल रहा है, इक्वल्स टू वन बाई टू दे दिया तो इसको सोल्व करना है। कल इस टाइप के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। ये दे रखा है इनफाइनाइट तक दे रखा है, इसकी पावर वन बाई सिक्स है। तो ये रही आज की क्लास, छोटी सी क्लास, क्लास थी बट इन्फॉर्मेटिव थी, क्योंकि मैंने आपको प्रीवियस ईयर के बारे में बताया कि, कि किस तरीके क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सिर्फ formula base. So thank you very much अगर आपने यहाँ तक क्लास देखी हो, एंड बाय बाय।